Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। तो ध्यान दीजिएगा, बोला है कि the sum of the digits of a two digit number is 12। मतलब एक टू डिजिट के नंबर में जो दोनों डिजिट्स हैं उनका सम दे दिया है 12। ओके, और बोला है if the new number found by reversing the digits, मतलब जो हमारे पास जो नंबर है उसके डिजिट्स को यदि रिवर्स कर दें तो नया नंबर जो बनेगा, ये जो नया नंबर बनेगा वो ओरिजिनल नंबर से 54, 54 जो है क्या है, ग्रेटर है। Then find the original number. तो हमें क्या करना है, ओरिजिनल नंबर फाइंड करना है। और आगे दिया है चेक योर सॉल्यूशन, और हमें ये भी चेक करना है कि हमारा जो सॉल्यूशन आया है वो सही है या गलत। तो करेंगे क्या, सबसे पहले हम उन डिजिट्स को मान लेंगे, ठीक है, एक्स के फॉर्म में। चलिए हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं और साथ साथ में आपको डिटेल में समझाते चलेंगे, ठीक है। तो पहले देखिए दोनों डिजिट्स का सम दे दिया है 12, तो यहीं से आप जो है दोनों डिजिट्स को मान सकते हैं। कैसे, देखिए हमें यहाँ पर सम दिया है दोनों डिजिट्स का, तो कोई भी नंबर होगी, एनी नंबर, जैसे मान लीजिए कि एक नंबर लिखते हैं एक्स वाई, ठीक है, तो इसमें जो एक नंबर होगा वो क्या होगा, टेंस प्लेस का डिजिट होगा, और दूसरा वाला जो होगा वो किसका होगा, वंस प्लेस का डिजिट होगा, है कि नहीं। तो इस इन दोनों में से किसी एक को आप मान सकते हैं, क्योंकि आपका दिया हुआ है एक्स प्लस वाई, इन दोनों का सम दिया हुआ है 12, तो आप यदि इसको मानेंगे तो y निकालना पड़ेगा आपको इस तरीके से, y निकालना पड़ेगा आपको 12 माइनस एक्स करके, ठीक है। तो हम इसमें मान लेते हैं लेट, लेट दी, हम वंस प्लेस को ही मान लेते हैं x, ठीक है, let the ones place digit be x। अब ये बताइए वंस प्लेस मतलब कि आप जो है, हम यहाँ पर थोड़ा अलग से बना दिए हैं तो इसको हम इरेज कर देते हैं। वंस प्लेस का यदि डिजिट मान लीजिए कि x है तो हमारा जो टेंस प्लेस का डिजिट होगा वो क्या होगा, ठीक है, तो वंस प्लेस का तो x हो गया, अब जो टेंस प्लेस का है वो क्या होगा, क्या मानेंगे हम, तो टेंस प्लेस का यदि आपको निकालना है डिजिट तो x और टेंस प्लेस का सम जो है वो दिया हुआ है आपका 12, ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। तो टेंस प्लेस का निकालने के लिए आप ऐसे मानेंगे टेंस प्लेस जो होगा वो होगा x को माइनस कर देंगे यहाँ पे 12 माइनस एक्स, तो दूसरा जो होगा मतलब टेंस प्लेस का जो डिजिट होगा वो होगा 12 माइनस एक्स, राइट। तो यहां पर हम मान लेंगे then, then the tens place, tens place digit be बी नहीं लिखिए, आप लिखिए is twelve minus x ठीक है, क्लियर हो गया। तो हमने वो दोनों डिजिट को मान लिया है। अब क्या करना है समझिएगा, किसी भी नंबर के आपके डिजिट्स पता हो, किसी भी नंबर के यदि आपको डिजिट्स पता चल जाएँ तो करना क्या होता है, हमें पहले उसको जनरलाइज्ड फॉर्म में एक्चुअल नंबर को लिखना होता है। ठीक है, तो हमारा वंस प्लेस का डिजिट हमने एक्स मान लिया है, टेंस प्लेस मान लिया ट्वेल्व माइनस एक्स माना क्या, ये तो हो ही जाएगा क्योंकि दोनों का सम दिया हुआ है ट्वेल्व। यहां से हमें वो नंबर निकालना है जो ओरिजिनल नंबर है। ओरिजिनल नंबर कैसे निकलेगा, तो किसी भी नंबर का जब वंस प्लेस और टेंस प्लेस का डिजिट पता हो तो हम क्या करते हैं कि उसको जनरलाइज्ड फॉर्म में लिख सकते हैं। किस तरीके से, अभी मैं बता रहा हूं आपको। यहां लिखेंगे the original number is equal to number is equal to जो हमारे पास डिजिट है। देखिए यहाँ पर इसको यदि हम लिखेंगे इस तरीके से, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर हम लिखता हूँ ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर में क्या है, टू क्या है, टेंस प्लेस का डिजिट है, और फोर क्या है, वंस प्लेस का। तो इसी तरीके से मैं यदि इन दोनों डिजिट्स को रखूं एक दूसरे के पास में तो क्या होगा, पहले मुझे वंस प्लेस का लिखना पड़ेगा तो एक्स लिखना पड़ेगा पहले, ठीक है। उसके बाद से ये जो ट्वेल्व माइनस एक्स है वो क्या है, टेंस प्लेस का डिजिट है, तो लिख देंगे यहाँ पर ट्वेल्व माइनस एक्स। तो ये हो गया आपका टेंस प्लेस का डिजिट और ये हो गया वंस प्लेस का डिजिट, ठीक है। इसी को हम जनरलाइज्ड फॉर्म में लिख सकते हैं, जैसे कि ट्वेंटी फोर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ट्वेंटी फोर को लिख सकता हूँ टू मल्टीप्लाइड बाई टेन। क्यों करूंगा टेन से मल्टीप्लाई, क्योंकि टू जो है टेंस प्लेस का डिजिट है, और इसमें मैं ऐड कर दूंगा फोर को मल्टीप्लाई करके वन से, क्योंकि फोर जो है वन प्लेस का डिजिट है। तो ये जो पूरा बना है इसको बोलते हैं हम लोग generalised form of a number, generalised form of twenty four, ठीक है। तो इसको भी हम लिख सकते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर डिजिट्स तो पता ही है, वंस प्लेस का एक्स है और टेंस प्लेस का कितना है, ट्वेल्व माइनस एक्स। तो हम इसको भी लिख सकते हैं जनरलाइज्ड फॉर्म में, और जो लिखेंगे तो वो एक नंबर मिलेगा, ठीक है। ये दोनों के दोनों सेम ही है। देखिए टू इंटू टेन करिए प्लस फोर इंटू वन करिए, जो आएगा मतलब मल्टीप्लाई करने पे और ऐड करने पे, ये एक्चुअल में ट्वेंटी फोर ही आएगा। लेकिन हम जनरलाइज फॉर्म में इसका यूज इसलिए करना है क्योंकि वेरिएबल एक्स दिया हुआ है, इसलिए हम दोनों को साथ में नहीं रख सकते। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा आपको कि ट्वेल्व माइनस एक्स में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टेन से और प्लस करना पड़ेगा एक्स में वन से, ठीक है। तो ये जो बनेगा नंबर यही होगा आपका generalise form of a number, और जनरलाइज फॉर्म एक्चुअली वही नंबर होता है, एक्चुअल में वही नंबर होता है। तो यहाँ पर एडवांटेज ये हमारा, हमारे लिए है कि जब एक्स यहाँ पर माना हो हमने तो यहाँ पर ये एक्चुअल नंबर मिल जाता है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर, तो ओरिजिनल नंबर जो होगा वो होगा आपका twelve minus x multiplied by ten, क्योंकि ये टेंस प्लेस का डिजिट है ना, ट्वेल्व माइनस एक्स, ठीक है, plus x multiplied by one.
मतलब जो मिलेगा हमें नंबर वो मिल जाएगा। मल्टीप्लाई कर लीजिए टेन से तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व में तो वन हंड्रेड ट्वेंटी मिल जाएगा माइनस टेन इंटू एक्स हो जाएगा माइनस टेन एक्स प्लस ये एक्स इंटू वन तो एक्स ही रहेगा। अब देखिए माइनस टेन एक्स और एक्स को सॉल्व कर लेंगे तो मिलेगा हमें one hundred twenty minus ten x में से एक्स माइनस करेंगे मिलेगा माइनस नाइन एक्स क्लियर तो ये जो अभी आया जो ये one twenty minus nine x ये एक नंबर है और वो वही ओरिजिनल नंबर है एक्चुअली जब हमें x का पता चल जाएगा तो हम यहाँ पर x की वैल्यू रख करके और इस पूरे में इसको इवेलुएट करेंगे जब तो हमें एक्चुअल वो ओरिजिनल नंबर मिल जाएगी। ठीक है? तो ये हमारा जो है ओरिजिनल नंबर है। ठीक है? अब कह रहा है कि रिवर्स करने पे जो न्यू नंबर बनेगी वो क्या होगी? क्योंकि उसी से तो रिलेट करना है ना सेकंड सेंटेंस में। तो आपको निकालना पड़ेगा अब इसके बाद न्यू नंबर। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि the new number formed after reversing the digits of of the original number original number is equal to क्या हो जाएगा? देखिए, अब हमें रिवर्स कर देना है तो यहाँ पर जो नंबर है ओरिजिनल नंबर वो हो जाएगा, देखिए x आ जाएगा यहाँ पर 12 माइनस एक्स की जगह पे, ठीक है मतलब कि इस पूरे क्वांटिटी को हमें यहाँ ले जाना है और इस x को ले आना है यहाँ पर। यही तो हो रहा है ना रिवर्सिंग द डिजिट्स मतलब मैं कह रहा हूँ कि फोर को ले जाइए टू पर और टू को ले जाइए फोर पर एग्ज़ाम्पल के तौर पर तो हम यही यहाँ पर करेंगे। तो x की दिलाएँगे हम टेंस प्लेस पर तो x में मल्टीप्लाई होगा अब टेन से, ठीक है, ये जो टेन है ना इसमें x में मल्टीप्लाई होगा और प्लस कर देंगे ट्वेल्व माइनस एक्स में मल्टीप्लाई होगा वन में, मल्टीप्लाई बाई वन, ठीक है। तो ये हमारा बन गया न्यू नंबर, लेकिन इसको सॉल्व करके हमें इस तरीके से बनाना पड़ेगा जिसे हमने यहाँ बनाया था। तो सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो मिलेगा ten x plus twelve minus x. अब जो है माइनस एक्स को टेन एक्स में से माइनस करेंगे तो मिलेगा कितना, देखिए टेन एक्स और एक्स सॉल्व करेंगे तो ये माइनस है ये प्लस है तो मिलेगा नाइन एक्स और प्लस ट्वेल्व। तो ये आपका है न्यू नंबर जो रिवर्स करने पे डिजिट्स को मिला है ओरिजिनल नंबर का। अब करना क्या है, अब जो यहाँ पे सेकेंड इक्वेशन जो दिया हुआ है, सेकेंड जो सेंटेंस दिया हुआ है उसके हेल्प से हमें इक्वेशन बना लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला ही है कि न्यू नंबर जो बनेगा ना, new number after reversing the digits, वो ग्रेटर होगा कितने से, 54 से, ओरिजिनल नंबर से। ओके, तो हम according to the given question लिख करके और इक्वेशन बनाकर सॉल्व कर लेंगे।
लिख लेते हैं according to the given question we have यहाँ पे बोला क्या है, देखिए पहले पहले यहाँ पर जो बोला है हम उसी को लिख लेते हैं थोड़ा सिंपल में कि न्यू नंबर न्यू नंबर और यहाँ पे है आपका ओरिजिनल नंबर, इन्हीं दोनों में मतलब रिलेशन दिया हुआ है, ठीक है। ओरिजिनल नंबर ये बोल रहा है कि न्यू नंबर जो है ओरिजिनल नंबर से 54 ज्यादा है, यही बोला है बस, 54 अधिक है। तो हम करेंगे क्या, इनको हम बराबर करेंगे और इनको बराबर तभी कर सकते हैं जब हम ओरिजिनल नंबर में 54 ऐड कर दें। क्यों? क्योंकि न्यू नंबर जो है ओरिजिनल नंबर से 54 ज्यादा है, तो यदि हम ओरिजिनल नंबर में 54 ऐड कर देंगे तो इसके बराबर हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? तो यहाँ से बन जाएगा इक्वेशन। अब जब ये इक्वेशन बनेगा तो फिर हम सॉल्व कर लेंगे। तो न्यू नंबर जो है हमारा ये है, ये वाला, तो यहाँ लिखेंगे nine x plus twelve is equal to original number क्या है, ये आपका है इतना प्लस फिफ्टी फोर। अब यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए nine x plus twelve is equal to, यहाँ सॉल्व कर लेते हैं कुछ, तो यहाँ देखिए वन ट्वेंटी और फिफ्टी फोर ऐड कर देंगे बस, तो मिल जाएगा आपको four zero four five two seven and one, one seventy four minus nine x. अब नाइन एक्स को हम ट्रांसपोज करेंगे इधर और मिलेगा आपको देखिए नाइन एक्स, और नाइन एक्स को इधर लेंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो ये प्लस नाइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। ट्रांसपोजिशन कर रहे हैं हम। अब वन हंड्रेड सेवेंटी फोर इसको ट्वेल्व में इधर ले जाएंगे राइट हैंड साइड में, तो ये जो है माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। मतलब एक्चुअली जो है कॉन्स्टेंट्स को एक तरफ करना होता है और वेरिएबल्स को एक तरफ। अब यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा eighteen x is equal to, यहाँ माइनस कर दीजिए तो फोर में से टू जाएगा टू, सेवन में से सेवन में से वन जाएगा ये हो जाएगा six and one, one hundred sixty two. अब यहाँ पर x की वैल्यू हम निकाल सकते हैं और वन हंड्रेड सिक्सटी टू अपान हमें करना होगा एटीन, राइट, डिवाइड कर देंगे तो एटीन वन जाए एटीन, और एटीन के टेबल में आता है वन सिक्सटी टू, नाइन टाइम्स में आता है, ठीक है। तो x की वैल्यू मिल गई हमें नाइन, ठीक है। अब x की वैल्यू यदि आपको मिल चुकी है तो अब यहाँ पर हम निकाल सकते हैं जो पूछा है हमें, क्या पूछा है, फाइंड the original number. तो जब x की वैल्यू मिल गया हमें नाइन, तो यहाँ पर देखिए ओरिजिनल नंबर क्या माना था हमने, यहाँ पर माना था ये वाला, तो यहाँ पर इस, इसकी जगह पे हम x की वैल्यू रख देंगे तो ये जो मिल जाएगा आपको ओरिजिनल नंबर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद वेरीफाई करेंगे, तो चलिए हम इसको वैल्यू पुट करते हैं। तो यहाँ लिख सकते हैं कि hence the original number is equal to 120 minus nine multiplied by ये नाइन, इस नाइन को यहाँ रखेंगे तो मिल जाएगा 120 माइनस नाइन नाइन जा एट्टी वन होता है, एट्टी वन माइनस कर लीजिए तो जीरो में से वन जाएगा कितना आएगा, नाइन आएगा, मतलब टेन हो जाएगा, टेन में से टेन में से वन जाएगा नाइन आएगा, और यहाँ पर इलेवन बचा, इलेवन में से एट जाएगा टू थ्री, थर्टी नाइन। तो आपका थर्टी नाइन वही एक्चुअल आंसर है। तो थर्टी नाइन ये करेक्ट आंसर है या रॉन्ग आंसर है, आपको चेक करना पड़ेगा ना, है कि नहीं। देखिए चेक करेंगे हम यहाँ पर जो शुरू शुरू में जो इक्वेशन बनाए थे ये इसी के हेल्प से, और यही जो बनाया था हमने इक्वेशन ना, ये कैसे बनाया था, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है सेकेंड सेंटेंस में यहाँ पर, उसी के बेसिस पर बनाया था। तो यदि ये स्टेटमेंट जो हमने लिखा है new number is equal to original number plus fifty four, यदि ये करेक्ट हो जाता है तो बिल्कुल हमारा ये थर्टी नाइन आंसर करेक्ट है। तो हमें इसका मतलब कि न्यू नंबर भी फाइंड करना पड़ेगा, है कि नहीं। तो न्यू नंबर फाइंड कर लेते हैं और देखते हैं कि ऐसा रिलेशन बन पा रहा है या नहीं। तो अब चेक कर लेते हैं, चेक। तो here new number is equal to क्या होगा, नाइन एक्स प्लस ट्वेल्व, है ना, यही तो है। तो नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन में नाइन एक्स प्लस ट्वेल्व, मतलब कि नाइन नाइन जा eighty one plus twelve add कर देंगे तो मिलेगा हमको थ्री और eight one nine, ninety three मिलेगा। देखिए रिवर्स करने पे मिल रहा है ना, न्यू नंबर जो मिला है हमारा नाइन्टी थ्री मिल गया। नाउ क्लियरली, क्लियरली देखिए नाइन्टी थ्री जो हमारे, देखिए यहाँ पर new number equal to original number plus fifty four होना चाहिए। तो क्लियरली न्यू नंबर हमारे पास है ये नाइन्टी थ्री, तो नाइन्टी थ्री को हम लिख सकते हैं इस तरीके से थर्टी नाइन प्लस फिफ्टी फोर, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऐड करेंगे इन दोनों को, नाइन और फोर कितना हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन थ्री हो जाएगा, one carry over and five four, five और थ्री एट और एट और वन नाइन, है कि नहीं। तो मतलब नाइन्टी थ्री को हमने न्यू नंबर को एक्चुअली thirty nine plus fifty four कर दिया है, जो कि यहाँ पर देखिए new number equal to original number plus fifty four, तो ओरिजिनल नंबर यही तो है, ये आपका न्यू नंबर है, ये आपका ओरिजिनल नंबर है, और फिफ्टी फोर तो दिया ही था यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर दिखा दिया आपको, मतलब वेरीफाई कर दिए हैं कि सच में ये करेक्ट है हमारा आंसर। एक तो ये तरीका है, ठीक है, और चेक करने का एक और भी तरीका है, आप इस इक्वेशन का यूज कर सकते हैं। ये जो सेकंड वाला इक्वेशन नीचे दिया हुआ है, ये भी एकदम एग्जैक्टली वही है जो ऊपर लिखा हूं मैं, है कि नहीं। तो इसमें क्या करना होगा, आपको लिखना होगा लेफ्ट हैंड साइड और उसमें एक्स की वैल्यू पुट करके निकालना होगा, उसके बाद से राइट हैंड साइड लिखना होगा और राइट हैंड साइड में एक्स की वैल्यू पुट करके सॉल्व करना होगा। देखना होगा कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों एग्जैक्टली सेम आ रहे हैं या नहीं। ये दोनों सेम आएंगे तो हम कहेंगे कि बिल्कुल ही ये करेक्ट है, ठीक है। तो हम यहाँ चेक कर सकते हैं, चेक कर लेते हैं हम एक बार। तो एल एच एस हम लिखेंगे एल एच एस, और एल एच एस क्या है, नाइन एक्स प्लस ट्वेल्व, तो नाइन एक्स प्लस ट्वेल्व यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। नाइन इंटू एक्स की वैल्यू क्या है जो हमने यहाँ पर लाया था, नाइन प्लस ट्वेल्व, तो नाइन नाइन जो एट्टी वन प्लस ट्वेल्व, मतलब एक्चुअली आएगा ये नाइन्टी थ्री, ठीक है। तो पहली बार हम निकाल लिए एल एच एस, अब निकालेंगे हम आर एच एस। तो आर एच एस में क्या करेंगे, इधर काम करना है सब कुछ, मतलब कि one hundred twenty minus nine x और प्लस फिफ्टी फोर, ठीक है। तो one twenty minus nine into nine plus fifty four, right. तो देखिए वन ट्वेंटी, हाँ वन ट्वेंटी रहेगा, माइनस नाइन नाइन जो एट्टी वन हो जाएगा यहाँ पे, और प्लस फिफ्टी फोर। देखिए वन ट्वेंटी से एट्टी वन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। वन ट्वेंटी में से एट्टी वन माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको nineteen and twenty thirty nine, actually मिलेगा ये थर्टी नाइन, जो यहाँ पे आया है वही मिलेगा ना, और क्या मिलेगा, प्लस फिफ्टी फोर मिलेगा, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो नाइन्टी थ्री मिलेगा। तो हम देख पा रहे हैं कि आर एच एस जो आया है वो भी नाइन्टी थ्री आया है, और एल एच एस जो आया था वो भी नाइन्टी थ्री आया है। तो हम लिख सकते हैं इसके आगे कि hence L H S equal to R H S, so the solution, our solution is correct, ठीक है, बस इतना ही करना है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, कोई भी डाउट होता है तो कमेंट जरूर लिखिएगा। बाय।